Hello everyone, welcome back to the Pharmacy India students. So कैसे हैं सभी लोग? आशा करता हूं सब मस्त होंगे। और आज एक ऐसी वीडियो और एक ऐसा टॉपिक, बहुत सब लोगों का इंटरेस्ट है इस टॉपिक में। जी हां, आरआरबी फार्मासिस्ट का माहौल है और कि सर हमें आरआरबी फार्मासिस्ट का रियल सैलरी जान रहे हैं कि आखिरकार सैलरी कितना मिलेगा। जी हां, basic pay, D, DA, TA क्या क्या मिलता है, क्या क्या फायदे होते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं सबसे पहले आपको क्लियर कर दूं, ये जो वीडियो मैं बना रहा हूं ये बना रहा हूं सैलरी स्लिप को लेकर, और ये जो भी इंफॉर्मेशन है ये पूरी रियल है। हमारे एक कलीग है आरआरबी फार्मासिस्ट में ही, उनसे लिया गया है। तो चलिए मैं यहां पर आपको सारी चीजें डिटेल में बताऊंगा कि आखिरकार क्या बेसिक पे होने वाला है, डीए कितना होने वाला है, एचआरए कितना मिलता है, नेशनल हॉलिडे अलाउंस और patient care allowance, dress allowance, transport allowance और चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस। जी हां, ये बेनिफिट्स एक आरआरबी फार्मासिस्ट को मिलते हैं और कुछ इस तरीके की सैलरी स्लिप जनरेट होती है। इसको मैं डिटेल में अब यहां पर बताने वाला हूं। सबसे पहले आ जाता है बेसिक पे। जी हां, जो कि आपका लेवल सेवन के तहत, अंडर सेवेंथ पे कमीशन के तहत आपको मिलता है। और ये जो सैलरी स्लिप है, मैं आपको बता दूं, ये 2019 में जो बच्चा रिक्रूट हुआ था फार्मासिस्ट में, उसके तहत है। अब थोड़ा सा ऊपर नीचे वेरी कर सकता है। तो जो बेसिक पे है वो आपका उनतीस हजार दो सौ पर मंथ से शुरुआत होता है। जी हाँ, this is the basic pay only, ठीक है। उसी के बाद नेक्स्ट है डियरनेस अलाउंस, या मैं कह दूं डीए, डीए अलाउंस। जी हाँ, अब इसमें जो मेनली बेसिक पे होता है उसका 53%, मैं क्लियर करूंगा, बेसिक पे का 53% हमारा डीए कैलकुलेट होता है। तो यहां पर अगर मैं बात करूं उनतीस हजार दो सौ का, अगर मैंने बेसिक पे का मेनली 53% लिया तो पंद्रह हजार चार सौ छिहत्तर रुपए और जुड़ गया इसमें, ठीक है, क्लियर है। हाउस रेंट अलाउंस जिसको कहा जाता है एचआरए, एचआरए मिलता है। अब जो एचआरए मिलता है वो आपको मेनली किस स्टेट में आपकी पोस्टिंग है या किस सिटी में, तो यहां पर एक्स, वाई और जेड सिटी में, एक्स कैटेगरी में आ गया है मेनली जो हाई फाई सिटीज हैं, जैसे कि मैं कह दूं बेंगलोर, दिल्ली, ठीक है। वाई सिटीज में जैसे मुरादाबाद, जेड सिटी में जैसे तुमसर हो गया नागपुर के आसपास में, ठीक है, तो अब एक्स सिटी में मिलेगा तीस परसेंट आपको बेसिक पे का, जितना बेसिक पे है उसका तीस परसेंट। वाई सिटी में मिलेगा ट्वेंटी परसेंट, जैसे कि यहां पर देख रहे हैं बेसिक पे का इतना बन रहा है, ठीक है। इस तरीके से हाउस रेंट अलाउंस आपको मिलता है। उसी के बाद नेशनल हॉलीडे अलाउंस, यानी कि अगर आप किसी नेशनल हॉलीडे वाले दिन काम करते हैं तो आपको पांच सौ छियानवे रुपए मिलता है, ठीक है, नेशनल हॉलीडे पे काम करने का एक्स्ट्रा। जी हां। उसी के बाद patient care allowance, patient care allowance याद रखिएगा आपको पांच हजार एक सौ पच्चीस रुपए मिलता है, ठीक है। ड्रेस अलाउंस और पेशेंट केयर अलाउंस ये हर महीने मिलता है। पेशेंट केयर, अब देखिए बेसिक पे हुआ, एचआरए हुआ, आपका डीए हुआ और पांच हजार रुपए ये जुड़ गया। ड्रेस अलाउंस छह हजार दो सौ पचास रुपए एक साल में एक बार मिलेगा। ट्रांसपोर्ट अलाउंस आपको एक्स सिटीज में के लिए पच्चीस सौ रुपए पर मंथ और अट्ठारह सौ रुपए अदर सिटीज के लिए। यहां पर बात आती है चिल्ड्रन एजुकेशन की। अगर आपका एक बच्चा है तो यहां पर आपको सत्ताईस हजार रुपए एक साल में जुलाई के मंथ में मिलेंगे। अगर आपका दो बच्चे हैं तो आपको चौवन हजार रुपए मिलेंगे। एक केस ऐसा भी होता है कि अगर एक चाइल्ड है और दूसरा चाइल्ड की जगह ट्विंस होते हैं तो गवर्नमेंट इसका भी पे करती है। जी हाँ, ठीक है। तो ये सैलरी ब्रेकडाउन है हमारे RRB Pharmacist का। और मैं यहां पर क्लियर करूं, जो बेसिक पे होता है वो ईयर दर ईयर जुलाई में इंक्रीमेंट होता है, बढ़ता रहता है, हर चीज पर इंक्रीमेंट होता है। सो आशा करता हूं सारी चीजें आपको क्लियर हो गई हैं कि कितना बेसिक पे होता है, ये पूरा कंप्लीटली यहां पर दे दिया गया है, ठीक है। और भी अपडेट्स के लिए Pharmacy India ऐप जरूर डाउनलोड करें, चाहे आप किसी फार्मासिस्ट की तैयारी कर रहे हैं। और सबसे अच्छी चीज, अगर आप RRB Pharmacist की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको यहां पर एक ऐसी बुक रिकमेंड करूंगा जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। Yes, the mission pharmacist and RRB pharmacist का डेडली कॉम्बो, because इसके अंदर आपको मिल जाएगा प्रीवियस ईयर पेपर, जिससे कि आप अपनी प्रिपरेशन को एनालाइज कर सकते हैं, किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है वो आपको हेल्प करेगा। और इसमें आपको मिलेगा RRB Pharmacist प्रैक्टिस पेपर, जैसा आपका आरआरबी का एग्जाम आता है ऐसा हूबहू, तो आपका और भी इंप्रूवमेंट होगा। और सबसे अच्छी बात, ये फ्लिपकार्ट पर कैश ऑन डिलीवरी के साथ अवेलेबल है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे डलवा दूंगा। इसी तरह से जुड़े रहें Pharmacy India के साथ और भी लेटेस्ट जानकारी के लिए। कोई क्वेरी है कमेंट सेक्शन में जरूर डालिएगा, we will give your answer. जय हिंद, जय भारत।